नमस्कार दोस्तों, मैं Kamlesh Shakya paper hacker YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम देखने वाले हैं BA 1st year Psychology में थर्ड यूनिट में देखने वाले हैं हम। ठीक है, क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन है आपका, सीखना क्या है, लर्निंग क्या है। ठीक है, पावलोव के अनुकूलित प्रत्यावर्तन सिद्धांत की उदाहरण सहित विवेचना कीजिए। ठीक है, अधिगम क्या है यानी सीखना क्या है, पावलोव के शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। यह इसी क्वेश्चन को और तरीके से पूछ सकता है, पावलोव के अनुक्रिया अनुबंधन सिद्धांत का वर्णन कीजिए, जो कि पावलोव का अनुक्रिया अनुबंधन सिद्धांत है। ठीक है, या अदर टाइप से पूछेगा तो इस टाइप से पूछ लेगा, सीखने को परिभाषित कीजिए तथा सीखने से संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। इसके अलावा आपसे कहीं से भी क्वेश्चन पुटअप नहीं करेगा, अगर पूछेगा भी तो इसी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, तो आइए आप हम देखते हैं, आइए इसका उत्तर देखते हैं, उत्तर क्या होता है। ठीक है, तो क्या सीखना जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है? ये तो आप लोगों को ही पता होगा कि सीखना क्या है, जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है, जीवन भर चलती रहती है। आदिम युग से लेकर, यहाँ आदिम युग से मतलब है आदि मानव युग से लेकर, जो आदि मानव युग था वहां से लेकर आज तक मानव ने जितनी प्रगति की है उसका श्रेय मानव की सीखने की क्षमता को है। यानी कि आदि मानव युग से लेकर अब मनुष्य ने आज तक जितनी भी प्रगति की है उसका श्रेय किसको जाता है? उसका श्रेय जाता है मानव की सीखने की क्षमता को, मानव की सीखने की क्षमता को। मनुष्य को प्रत्येक पग पर वातावरण से समायोजन करना होता है। मनुष्य को पग मतलब रास्ते पर वातावरण से क्या करना पड़ता है, समायोजन करना करना पड़ता है। ठीक है, जैसा वातावरण होगा वैसा ही उसे समायोजन करना पड़ेगा। इस प्रक्रिया में प्रत्येक अनुभव के द्वारा उसके व्यवहार में जो परिमार्जन होता है उसको ही सीखना कहते हैं। उसके व्यवहार में जो अंतर आता है, जो बढ़ोतरी होती है, वो क्या है, वो ही है सीखना।
सीखने का तात्पर्य उस मानसिक प्रक्रिया से है जिसमें व्यक्ति के स्वाभाविक व्यवहार या पूर्ण अनुभूति या व्यवहार में प्रगतिशील परिवर्तन या परिमार्जन से होता है। यानी व्यक्ति का मानसिक प्रक्रिया से है जो स्वाभाविक, उसका खुद का स्वाभाविक व्यवहार है, ठीक है, अनुभूति या व्यवहार में प्रगतिशील परिवर्तन, व्यवहार में के प्रगति बहुत तेजी से परिवर्तन या परिमार्जन होता है, ठीक है। मनोवैज्ञानिक है गिलफोर्ड, ठीक है। गिलफोर्ड ने क्या कहा है? सीखना व्यवहार के फलस्वरूप व्यवहार में कोई परिवर्तन नहीं है। सीखना व्यवहार के फलस्वरूप व्यवहार में कोई परिवर्तन नहीं है, ठीक है। अगले मनोवैज्ञानिक काल्विन के अनुसार अनुभव के द्वारा हमारे मौलिक व्यवहारों में परिवर्तन की प्रक्रिया को सीखना कहते हैं। यानी हमारे जो भी अनुभव हैं, ठीक है, उनके द्वारा हमारे जो मौलिक व्यवहार हैं उनमें जो परिवर्तन आता है उनको ही हम क्या कहते हैं, उनको ही हम कहते हैं सीखना, ठीक है। मैकगार्क के अनुसार अभ्यास के द्वारा व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन को सीखना कहते हैं, ठीक है। अब क्या है, अभ्यास के ही द्वारा तो व्यवहार में कोई परिवर्तन आएगा, ठीक है, उसी स्थायी परिवर्तन को क्या, और वो जो हमारा जो परिवर्तन आता है वो स्थायी हो जाता है, उसी स्थायी परिवर्तन को क्या कहते हैं, उसी स्थायी परिवर्तन को सीखना कहते हैं। अधिकांशतः यह परिवर्तन उस दिशा में होता है, ज्यादातर क्या होता है, ज्यादातर ये परिवर्तन उस दिशा में होता है व्यक्ति की वर्तमान अभिप्रेरित व्यवस्था की संतुष्टि करता है, ठीक है, और व्यक्ति की क्या है, अभिप्रेरित व्यवस्था की क्या करता है, संतुष्टि करता है। अब हम चलते हैं सीखने का संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत। सीखने का संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत की तरफ चलते हैं, देखते हैं। रूस के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक एवं शरीर शास्त्री I P Pavlov. आपसे पेपर में ये भी बहुविकल्पी क्वेश्चन में आपसे ये भी पूछ लेगा, जो मनोवैज्ञानिक I P Pavlov यानी इनको पावलोव जो मनोवैज्ञानिक थे वो कहाँ से थे, वो थे रूस से, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, रूस के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक एवं शरीर शास्त्री I P Pavlov ने सन 1904 में संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया। कौन सा प्रतिपादन किया? संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया। और इन्होंने जो प्रयोग किया था वो किस पर किया था? वो उनका था कुत्ता, ठीक है। यह सिद्धांत का अर्थ है कि आत्म स्वाभाविक उत्तेजक के प्रति स्वाभाविक उत्तेजक के समान होने वाली प्रतिक्रिया को संबंध प्रतिक्रिया कहते हैं। लेस्टर एंडरसन ने इस सिद्धांत को स्पष्ट करते हुए लिखा है कि कुछ मूल उद्दीपकों के उपस्थिति होने पर जो क्रियाएं होती हैं, यानी कुछ मूल उद्दीपकों के उपस्थित होने पर जो भी क्रियाएं होती हैं उनको सहज या स्वाभाविक क्रिया कहते हैं, उनको सहज या स्वाभाविक क्रिया कहते हैं। यदि मूल उद्दीपकों के साथ नया उद्दीपक दिया जाता है, जो मूल उद्दीपक हैं उनके साथ साथ नया उद्दीपक दिया जाता है और उन इनकी अनेक बार पुनरावृत्ति की जाती है, उनकी क्या की जाती है, अनेक बार पुनरावृत्ति की जाती है, ठीक है। तो ऐसी स्थिति आ जाती है कि यदि मूल उद्दीपक को हटा दिया जाए, यानी क्या है, मूल उद्दीपक को हटा दिया जाए तो उसके स्थान पर नवीन उद्दीपक प्रस्तुत किया जाए, तब भी वही प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। यानी मूल उद्दीपक को अगर हटा दिया जाए, ठीक है, उसके समान कोई अदर उद्दीपक प्रस्तुत किया जाए तो प्रतिक्रिया में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, प्रतिक्रिया को वही होगी, सेम होगी, ठीक है। मूल उद्दीपक के साथ होती है, ऐसा इसलिए होता है कि प्रतिक्रिया नए उद्दीपक के साथ संबंध हो जाती है, वह प्रतिक्रिया क्या हो जाती है, नए उद्दीपक के साथ संबंध हो जाती है। अब देखते हैं पावलोव का प्रयोग। पावलोव का प्रयोग क्या है। संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत शरीर विज्ञान का सिद्धांत है। संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत क्या है, शरीर विज्ञान का सिद्धांत है। इस सिद्धांत के प्रतिपादन के लिए पावलोव ने एक कुत्ते की लार ग्रंथि, जैसा कि मैंने आपको बताया कि पावलोव ने किस पर प्रयोग किया था, कुत्ते पर प्रयोग किया था, कुत्ते की लार ग्रंथि पर, ठीक है। उसने कुत्ते की लार ग्रंथि का ऑपरेशन किया, लार ग्रंथि का क्या किया, ऑपरेशन किया, और उस ग्रंथि का संबंध एक ट्यूब द्वारा कांच की बोतल से स्थापित किया। जो उसकी मतलब लार ग्रंथि थी उसका ऑपरेशन करके उसकी लार ग्रंथि का सीधे ट्यूब से एक पाइप से लगाकर ट्यूब से कनेक्शन कर दिया, ठीक है। यानी कि जहां लार को एकत्रित किया जा जा सकता था उसके द्वारा, जैसे अगर कुत्ते की लार आएगी तो उस पाइप से आकर लार एक जगह पर एकत्रित की जा सकती है। प्रयोग में कुत्ते को घंटी बजने के साथ खाना दिया जाता था। अब क्या किया, पावलोव ने एक कुत्ते को एक बॉक्स में बंद करा, ठीक है, उसमें और एक लीवर लगा दिया। कुत्ते को क्या किया जाता था, घंटी के साथ खाना दिया जाता था।
खाना देखकर कुत्ते के मुंह में लार आना स्वाभाविक क्रिया है। अब जैसे कुत्ता खाना देखता था उसके मुंह में लार आती थी, यह क्या स्वाभाविक क्रिया है। यह क्रम कई बार दोहराया गया। यह क्रम क्या है, कई बार दोहराया गया। जैसे क्या करा, घंटी बजी, लीवर दबा और खाना मिला उसे, ठीक है, घंटी बजी, लीवर दबा, फिर खाना मिला उसे। ये क्रिया क्या है, बार बार दोहराई गई। इसके बाद घंटी बजाई गई। इसके बाद क्या करा गया, घंटी बजाई गई, किंतु कुत्ते को भोजन नहीं दिया गया। इसके बाद क्या किया गया, केवल घंटी बजाई गई लेकिन उसको भोजन नहीं दिया गया। ऐसा करने पर भी घंटी की आवाज के साथ ही कुत्ते के मुंह में लार आना प्रारंभ हो गई। क्या था, कुत्ते को तो पता था कि जब घंटी बजाई जाएगी तो खाना आएगा, तो जब खाना आएगा तो लार आ जाती थी। ये क्या स्वाभाविक क्रिया, ऑटोमेटिकली लार आ जाती थी उसके मुंह में खाना तो सुनकर, ठीक है। फिर क्या करा गया, फिर करा गया कि केवल घंटी बजाई गई लेकिन खाना नहीं दिया गया, कुत्ते के मुंह में फिर से लार आ गई। क्योंकि क्योंकि घंटी की आवाज की संबद्धता खाने के साथ स्थापित हो गई। जो घंटी की आवाज थी उसका संबंध किससे हो गया, खाने से संबंधित हो गया, कुत्ते के खाने से संबंधित हो गया। अब क्या हुआ, इससे स्पष्ट है कि यह एक प्राकृतिक उद्दीपक है। इससे क्या स्पष्ट होता है, लार आना क्या है, प्राकृतिक उद्दीपक है, ठीक है, जिसको देखकर लार टपकना एक स्वाभाविक क्रिया है। जिसको देखकर क्या, लार टपकना एक स्वाभाविक क्रिया है। किंतु यदि कोई कृत्रिम उत्तेजक मूल उत्तेजक के साथ या प्राकृतिक उत्तेजक के बाद शीघ्र ही प्रदान किया जाए और इस संबंध को कई बार दोहराया जाए तो केवल कृत्रिम उत्तेजक की उपस्थिति ही प्रतिक्रिया उत्पन्न कर देती है। क्या कहा है, देखो बहुत अच्छी बात कही है। कृत्रिम उत्तेजक मूल उत्तेजक के साथ या प्राकृतिक उत्तेजक के बाद शीघ्र ही प्रदान किया जाता है और इस संबंध को कई बार दोहराया जाता है, तो केवल कृत्रिम उत्तेजक की उपस्थिति ही प्रतिक्रिया उत्पन्न कर देगी।
ठीक है, क्या है, अब कुत्ते को पहले घंटी के अनुसार खाना दिया जाता था तो लार आना स्वाभाविक था, जैसे घंटी बजी उसके मुंह में लार आ गई, तो घंटी फिर क्या करा गया, घंटी बजाई गई लेकिन खाना नहीं दिया गया, फिर भी उसके मुंह में लार आ गई। ठीक है, आगे जब स्वाभाविक उत्तेजक को देखकर प्रतिक्रिया होती है, यानी जब स्वाभाविक उत्तेजक को देखकर प्रतिक्रिया होती है तो उसे सहज क्रिया के नाम से पुकारते हैं। उसे क्या पुकारते हैं? उसे सहज क्रिया के नाम से पुकारते हैं। किंतु जब अस्वाभाविक उद्दीपक के कारण प्रतिक्रिया होती है, कोई अस्वाभाविक अस्वाभाविक उद्दीपक है उसके कारण प्रतिक्रिया होती है, तो उसे संबंध प्रतिक्रिया कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? संबंध प्रतिक्रिया कहते हैं। अब देखते हैं संबंध प्रतिक्रिया को नियंत्रित करने वाले कारक, फैक्टर्स। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्या क्या कारक हैं। संबंध प्रतिक्रिया को नियंत्रित करने वाले प्रमुख कारक निम्न प्रकार हैं। अब कौन कौन से हैं? प्रेरकों का प्रभाव। पहला है प्रेरकों का प्रभाव। संबंध प्रतिक्रिया के लिए प्रेरकों का प्रभावी होना आवश्यक है। संबंध प्रतिक्रिया के लिए क्या है? प्रेरक का होना बहुत ही आवश्यक है। ठीक है, अन्यथा प्राणी उत्तेजकों की ओर ध्यान नहीं देगा। अन्यथा क्या है, प्राणी जो है उत्तेजकों की ओर ध्यान नहीं देगा, परिणाम स्वरूप कोई प्रतिक्रिया नहीं होगी। इसका परिणाम ये होगा कि कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होगी। अगला है हमारा सेकंड नंबर, दो उत्तेजकों के समय का संबंध। दो उत्तेजकों के समय का संबंध। संबंध प्रतिक्रिया द्वारा सीखने में उत्तेजकों के मध्य समय का संबंध महत्वपूर्ण है। उत्तेजकों के मध्य क्या है, समय का संबंध होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। अर्थात दोनों उत्तेजकों को एक के बाद दूसरा, मतलब एक के बाद दूसरा जो उत्तेजक है प्रस्तुत किया जाना आवश्यक है। एक के बाद दूसरा उत्तेजक प्रस्तुत किया जाना अति आवश्यक है। उत्तेजकों की पुनरावृत्ति। संबद्धता स्थापित करने के लिए आवश्यक है कि उत्तेजकों को बार बार दोहराया जाए। संबद्धता स्थापित करने के लिए क्या है, उत्तेजकों को बार बार रिपीट करा जाए, दोहराया जाए।
अगला है नियंत्रित वातावरण। वातावरण का नियंत्रित होना भी संबद्धता की स्थापना के लिए आवश्यक है। यानी वातावरण क्या होना चाहिए, एक नियंत्रित होना चाहिए जिससे कि संबद्धता स्थापित हो सके। अगला कृत्रिम उत्तेजक दृढ़ होना चाहिए। जो कृत्रिम उत्तेजक है वो दृढ़ होना चाहिए। स्वाभाविक उत्तेजक की अपेक्षा कृत्रिम उत्तेजक अधिक दृढ़ होना चाहिए। जो स्वाभाविक उत्तेजक है हमारा, उसकी अपेक्षा कृत्रिम उत्तेजक अधिक दृढ़ होना चाहिए। अगला है मानसिक स्वास्थ्य। मानसिक स्वास्थ्य ठीक होना चाहिए। मानसिक स्वास्थ्य क्या है, ठीक होना चाहिए। किसका, जिस पर हम प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है। होने वाली संबद्ध प्रतिक्रिया शीघ्र होती है। इससे क्या होगा, जब स्वास्थ्य ठीक होगा तो जो होने वाली प्रतिक्रिया है वो शीघ्र होगी, तुरंत होगी, ठीक है। तो दोस्तों आज हमने देखा पावलोव का सिद्धांत, ठीक है। आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।